शुरू करते हैं इस वक्की बड़ी खबर से कोरोना के खिलाफ जंग में आज की सबसे बड़ी जो खबर है सबसे पहले वो जानिये कोरोना के खिलाफ अब मैदान में मोर्चा संभालेगी इंडियन आर्मी राजनात्सी ने सेना से नागरिकों को हर समगो मदद के लिए कहा है इस्थानिये कमांडर सीम तक पहुँचें और मदद पहुचा है ये कहा है देश के रक्षा मंत्री राजनात्सी ने आर्मी अस्पतालों को नागरिकों के लिए खोला जाए ये राजनात्सी ने कहा है और इसके लावा उन्होंने कहा है कि जो भी मदद कर सकते हैं सेना के कमांडर सेना वो स्थानिय स्थार पर जो स्थानिय कमांडर है जो मुख्यमंत्री है राज्यों के उनसे बात करें और मदद करें क्योंकि ये वक्त अब युद्ध काल जैसा है ए आपको मालूम होगा डियार्डियों ने लखनव और दिल्ली सहित कई जगों पर ऑक्सीजन पहुंचाने, बेड्स की उपलब्धता बढ़ाने, अस्पताल, मेकशिफ्ट, अस्पताल खड़े करने में काफी काम किया है और अब और जादा मदद के लिए राजनाज सीग ने इंडियन आर्मी से कहा है सुमित चौधरी इस वक्त हमारे सन्वारता हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे बात करते हैं सुमित तो देखें वाकई ये युद्धकाल है, इससे इंकार नहीं किया जा सकता और अब इंडियन आर्मी भी आगे आ रही है, क्या जानकारी है देखें आपको याद होगा कि पहले जब पिछले साली सारी चीज़े हुई थी तब भी इंडियन आमी ने इसी तरीके से तो हेल्थ केर सिस्टम से उनको मर्ज कर दिया जाया जाया और अब इंडियन के लिए उनको खोल दिया जाया रही करीबन 67 ऐसे जो आर्मी के होस्पिटल से लग लग चेहरों में अग लग लोकेशन पर उनको सिविलिन को खोलने की बात की इसके अलावा ये भी कहा गया है क जो लोकल कमांटर्स है जिए पास अपने छोटे बेसिस के अंदर अपने फिर्ड होस्पिटल से हैं अपनी स्टेल वेब इस्टेबलिशमेंट है वो सीम तक पहुचे उसकी जानकारी दे ताकि लोकल लोगों के लिए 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 आमनागरी को के लिए उसका इस्तमाल किया प्रशबर्श पर